हलो और वेलकम एवरीवन वेलकम टो एग्री कॉंसेट एवरी गूड वर्लिंग टो एवरीवन सो टुड़े इन सेशन वी विल डिसकस अब आध के इस सेशन में कम्पलीट हो जाएंगे तो इसके अंदर आज आपन शुरू करने वाले बंड फोर्मर है उसके बारे में देखे किया गया है तो वह सब चीज़े देखेंगे और जो कुशन सियासे बनते हैं उनके सब के बारे में हाथ से बात करेंगे चानल पर नए हैं तो प्लीज चल्ब को सब्सक्राइब कर लें साथ मबैल आइकोन को प्रेस करें ताकि आरे जाने वाले चितने भी वीडियो से आपक और इस सेशन की पीडियाइफ आपको हमारे टेलीगाम चनल मिल जाएगे उसको जोइन करने के लिएymm होके!! इस तरखा का डाइगराम होता है तो इस तरह का कुछ बंड फोर्मर मॉर्च एस तभर बंड बनाते ओं पर बनद बनाते हैं। हम में रसमें कितना रं-व और सोओ इलोज़ों करने में या water को divert करने में हमें क्या करता है यह function इसका रहता है तो यह बात कर लेते हैं यहाँ पर इस यूज फूर मेंकिंग बंड्स और रिजिस बाइक लेक्टिंग तो लिए कि यार मिट्टी को इकटी करता है इकटी करके जैसे मालों कि इधर की मिट्टी को अदर है यहाँ की मिट्टी कर लिया और फिर क्या होका कि यह मिट्टी eyes करके यह1 तरीके से दौरे आइप में बंड बना देता है बंड बना सकते हैं, thereby can conserve moisture and prevent runoff, जिससे क्या होगा कि हमारा moisture भी soil के अंदर ही रजाएगा, field के अंदर ही रजाएगा, और जो runoff है water का, वो एक field से दूसरे field में जाने से बच जाएगा, फिर बताना चारा है कि the size of band format is determined by the measuring the maximum horizontal distance between the two ear heads of the forming bands, अब ये कहना चारा है कि अगर size हम depend करता है कि हमें कितनी बड़ी band बनाने तो वो depend करती है कि इसके जो horizontal distance है कि इसके वीच में between two rear ends of the forming bands, अब दो rear ends कोन से हैं, एक तो ये वाला हो गया और ये वाला हो, अब इनकी बीच में हम जितनी horizontal, मतलब horizontal होता है यू होता है, ये बंड क्या होगी, छोटी बनेगी, जैसे हमने छोटी वाली band बना दी और अगर distance को क्या कहते हैं, increase कर देंगे तो ये बड़ी वाली band बन जाएगी, तो ये depend करता है कि हम इसका rear ends से हम क्या कर सकते हैं, size कितनी इनके बीच में रखते हैं, तो next अपने बात करेंगे, band former के बारे में दो ridge है, जिसके अंदर ridge हम बनाते हैं field के अंदर, तो कुछ ऐसा implement से हो, आपको क्यूपेंट है वो आपको दिख रहा होगा diagram है, इस तरीका ये ridge दिखता हो, इसके अंदर ये shovels लगे होते हैं, ये shovels आपको या पर दिख जाएंग तो ये क्या होते हैं, इसका function होता है, तो ridge अगर आप नहीं दिखे तो agronomy में जब हम पढ़ेंगे तो उसके अंदर भी आपको क्या हो जगा, diagram अगिरा दिख जाएगी, और I hope अगर पढ़ाया होगा तो आपने already देख रहा का होगा, तो ये बता देंगे, it is an implement importantly used for the foam ridge, required for the sawing था, raw crop seeds and plant as well as tilled soil, अगर ये कहना चारा कि हमें अगर raw crop seeds लगाने हैं, किसी particular raw के अंदर हमें seed लगाने हैं, या कुछ plants लगाने हैं, मतलब transplanting करनी है, well tilled soil के अंदर, तो वापे हम क्या करते हैं, reager का क्या होते हैं, काम में लेते हैं, ये voice आपको बार से आ रही होगी, त इसको ignore कीजिएगा, और आप इसे session पर focus कीजिएगा, और इसके लिए मैं माफिश होँगा, voice जो आ रही है, और natural voice हो हम control भी नहीं कर सकते हैं, फिर आगे की बात करते हैं, reager is also used for forming field or channels, earthing up and similar other operations, तो ये कहना चारा कि reager हम और क्या functions होते हैं, इसके जो और function होते हैं, जो हम क पर इसे इसके आप कर सकते हैं, जैसे हम सुगर केंठ में करते हैं या फिर हमारे crop करते हैं जीका होगा की हमारे crop होती है उसके उसके नियुगे होती है क्यों कि अंदर मिटे सब्सक्क्राइब करते हैं और कुछ other operations भी अगर हमें field के अंदर करना है, जैसे weed वगरा को remove करना है, deprooted है कुछ, उसमें भी एक बार के लिए इसको use कर सकते हैं, फिर यह कहना चारा है कि अपन क्या करते हैं, field को level करने में कामें आता है, field हमारे uber cupboard है, जिसके अंदर पानी हमें अच्छी तरगे से field में निदे पा रहे हैं, या फिर drainage की हमें problem आ रहे हैं, तो अपन क्या करेंगे, level कर देंगे, ए पटिकुलर slope उसके अंदर क्या कर देंगे, maintain कर देंगे, यह कहना इंप्रूब करना, जिससे पानी नहीं बढ़ेगा, field के अंदर उसके लिए अपने लेवल का यूज कर सकते हैं, minimum source erosion हमें, जिसके अंदर जाला है, जितनी उबड़ खाबड जमीन होगी, उसमें क्या होगा, erosion ज्यादा होगा, air erosion ज्यादा होगा, water का, कटा हो ज्यादा होग ज्यादा होगा, जिसके रेन वाटर वो इतरी कहीं रुखेगा नहीं, वो ब्रन ओफ हो जाएगा, water का, field में रुखेगा नहीं, पूरी कि उतिलाजेशन नहीं हो पाएगा, और अगर लेवल हमारी जमीन है, पूरी तरी हम कंचर्व कर पाएंगे, rain water का हो रहा है, उसको, इ अगर अंदर, field के अंदर हमें कोई भी mechanization करना है, जैसे कि हम इने tillage करनी है, और फिर crop के sowing के बाद में उसके अंदर कुछ intercuture operations करना है, तो उसके अंदर भी हमारी field है, अगर वो level रहेगी है, फिर irrigation भी हम कर रहे हैं, जैसे कि हम अगर बात कर लेते हैं, जो हमारा sprinkler irrigation है, तो उसको हम जो undulet land है, उसके अंदर इतनी है, उसको तो यूज कर पाते हैं, लेगिन जो हमारा drip irrigation है, उसको यूज नहीं कर पाते है, क्योंकि उसका जो pressure है, वो maintain वापे नहीं हो पाता, तो उसके अंदर हमें क्या होता है, फिल्ड की leveling चाहिए, तो हम क्या करते हैं, एक त cultivator की बात कर लेते हैं, cultivator का diagram को खुछ इस तरह दिखाई देगा, और यह में, I hope आपने सब इने cultivator देखा भी होगा, तो cultivator के functions की बात कर लेते हैं, यह काना चाहरा कि, इसके अंदर क्या होदा, adjustable tines लगी होती है, या फिर जिनको बन डिक्स भी बोलते हैं, जो between the row of the crow, जै यह जो space है, इसके बीच में, यह आपको दो डिक्स दिक्री होगी, इनके भी इतनी साइज आना, यह adjustable है, मतलब इसको बढ़ा भी सकते हैं, इसको क्या होदा से कम भी कर सकते हैं, यह इसमें क्या होदा, adjustable tines लगी होती है, depend करता है कि हम row crop सोब में कैसी लगानी है, crop का जो उ ने सब्सक्राइब और यह जो और हमारे cloths होगरे अधेले और होता है, उनको क्या कर सकता है, यह तोड़ देता है, फिर कहना चाहा कि, the tines fitted on the frame of the cultivator, comb and soil deeply in the field, हो क्या करते हैं, हमारे जो field होती हैं, उसके अंदर गराएं में चली जाती है, फिर बताना चाहा कि the cultivator perform functions immediately between those of pl और जो कल्टिवेटर का फंक्शन होता ना वह हमारे प्लाउ। और है दो के जो प्राइमरी फंक्शन और करना तो हम पर क्या करेंगे यूज कर सकते हैं फिर एकाना जारा है important function performed वाज़ा cultivator की दुआर कौन से important function से वो perform किया जाते हैं पहला काना जारा कि interculture field के अंदर कर सकते हैं operation date ने भी है हमारे weeds को हम अठा सकते है ariate the soil for proper growth of the crop अगर हम soil को अच्छी तरीके से हम deeply cultivator को penetrate करेंगे soil के अंदर तो उसके अंदर अच्छा कासा aeration develop हो जाएगा कंजर moisture को क्या कर सकते हैं कंजर को कर सकते हैं by preparing mulch उनतर soil surface के अंदर क्या कर सकते हैं mulch prepare कर सकते हैं अगर इसके अंदर soil attachment मतलब कि इसके अंदर seed distributor के उपर लगा होगा तो हम sowing of seed में भी इसको यूज कर सकते हैं फिर ही कहना चाहरा कि to prevent surface evaporation and encourage rapid infiltration the rain water into the soil और अगर surface evaporation से हमें बचना है मतलब उपर जो वाश्प के दुवारा मतलब जो अमारा water का loss हो जाता है operation के दुवारा अगर हमें उससे बचना है तो हम क्या कर सकते हैं cultivator का यूज कर सकते हैं जिसकी infiltration of water का जो soil के अंदर deeply जो water जाएगा वो क्या हो जाएगा increase हो जाएगा जिससे कि हमारा moisture maintain रहेगा अभी कहना जाएगा कि trailed type cultivator होते हैं कुछ जिसको अपर क्या घरते हैं गसीट के चलाते हैं ट्रेक्टर के पीछे mount कर लेते हैं फिर उसको क्या घरते हैं तो इसको क्या घरते हैं यह कहना चाहिए जो forward end होता है cultivator का देर इससे hitch arrangement होता है और hitching purpose के लिए जैसे कि आपको hitch arrangement मैं बताऊं यह वाला जो है hitch arrangement है इसके अंदर जिससे कि हम क्या होगा यह सारों को जितना भी cultivator को common point पे end इसको क्या करेंगे इसको fit करेंगे tractor से फिसको क्या करेंगे मांटीड अपन क्या करेंगे tractor के साथ मांटीड करेंगे ट्रेल करेंगे फोरी यह बताना चाहरा कि यह पेर हो वील और प्रवाइड इंडर को जिसके अपन क्या होगा ज्यादा दिकत नहीं आने वाली है मांटीड के बात करेंगे यहां पर मांटीड टाइप का होता है चो ट्रेक्टर गौनगल आयन इस त्री पॉइंट लिंकेज ऑफ ट्रेक्टर दा क्रोस मेंबर के री दाइंस इन दे टू सेग्रिगेटिड लाइन्स इपटिक अपो टाइफ ऑफ सोल दा क्रोस सोल्स और चूसन फॉर दा यूच ऑफ कल्टी वेटर तो यह इक इस परकार का डाइग्राम जो आपको हमारे उनको देखेंगे, the implement of the tillage is more essential and useful for the cultivation, the implements are used for the final operation like breaking cloths and working the soil to a fine tilt in the preparation of the seedbed, cultivators is also known as tiller or tooth harrow, it is used for the further lozen and previously plowed land before sowing, एका नजरा कि हमारे जितने भी implements, the tillage implements हम जाए, primary की बात करे जाए, secondary की बात करे, तो यह हमारे सोल को हमारे अच्छी कासी tilt बनाने के लिए काम आता है, क्रॉप को sowing करने के लिए काम आते है, interculture operation करने के लिए काम आते है, फदर अगर इसके इंदर weed हो जाती है, या हमारे इंस्टक वगेरा को इनका इंस्ट्रेशन ज्यादा होता है, इंसेक्ट का pest का, तो उसमें भी हम क्या करते है, जो हमारे इंप्लिमेंट से इनको यूज करते हैं, as far as requirement, तो इसके सेशन को end करेंगे चैनल पर नए हैं, तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकोन को फ्रेस करें, आने वाले यतने वीडियो है, आपको उसका क्या होगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा, और पीडिये पे सेशन की आपको टेल ग्राम चैनल पर मिल जाएगा, उसको जोन करने के लिए, लिंक डिस्क्रिशन में गिवे न, वासे जोन के लिजी, और इसके साथ को end करेंगे, जाहिंद, जाबारत,